तो चार बैंक्स और उनकी Fixed deposit के बारे में बात करेंगे। पिछले 10 दिनों में Fixed deposit के जो रेट्स हैं वो चेंज हुए हैं, ऊपर की तरफ हुए हैं State Bank of India, HDFC Bank, ICICI Bank और एक्सिस बैंक के। तो हम लोग यहाँ पर दो सिनारियो को लेने वाले हैं। पहला है छह महीने का और दूसरा है एक साल का सिनारियो। और अगर आप एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना पैसा मिलेगा छह महीने के बाद, एक साल के बाद इन बैंक्स में। तो जरूर पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो पहला केस छह महीने का या फिर 180 डेज। तो अगर इसकी अगर FD होती है तो अगर आप रेट ऑफ इंटरेस्ट देखेंगे तो स्टेट बैंक का है 4.4 percent, H D F C bank, ICICI bank का सेम है 3.75 परसेंट और एक्सिस बैंक का सेम है एसबीआई की तरह 4.4 परसेंट का। तो अगर आप एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो किस हिसाब से आपके रिटर्न बनेंगे? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एक लाख अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो फिर जो इंटरेस्ट रहेगा, और ये क्यूमुलेटिव डेटा है और ये दो करोड़ से कम की जो एफडीज है उसके बारे में है। यहाँ मैंने सीनियर सिटीजन्स को नहीं लिया, ये आपको ध्यान में रखना है। सीनियर सिटीजन्स के केस में जनरली 0.5 परसेंट ज्यादा होता है। तो स्टेट बैंक के केस में two thousand two hundred twelve rupees ये इंटरेस्ट मिलेगा, तो टोटल मिलेगा एक लाख दो हजार दो सौ बारह रुपए। सिमिलरली एचडीएफसी और ICICI bank की तरफ का चूंकि इंटरेस्ट रेट सेम है तो 1884 रुपीज मिलेगा और सेम एक्सिस बैंक का एसबीआई की तरह ही है, एक लाख का इन्वेस्टमेंट पर जो इंटरेस्ट मिलेगा दो हजार दो सौ बारह रुपए का है। तो ये छह महीने का केस रहा। दूसरा केस है बारह महीने का केस। तो बारह महीने के केस में या तीन सौ पैंसठ दिन के केस में स्टेट बैंक का है 5.3 परसेंट रिटर्न, या रिटर्न नहीं, जो FD के रेट्स हैं। HDFC bank, ICICI bank के दोनों के सेम है 5.35 परसेंट और सबसे ज्यादा है यहां पर एक्सिस बैंक के 5.45 परसेंट। तो अब ये किस हिसाब से जो नंबर्स हैं वहां पर किस हिसाब से चेंज हो रहे हैं, तो स्टेट बैंक एक लाख है तो 5406 का यहां पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा, तो total one lakh five thousand four hundred six rupees आपको मिलेंगे। HDFC bank, ICICI bank का सेम ही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों का अगर आप देखेंगे 5.35 परसेंट ही है, तो five thousand four hundred fifty eight rupees, five thousand four hundred fifty eight rupees. और फिर एक्सिस बैंक का थोड़ा सा ज्यादा है तो उनको अगर आप FD करते हैं तो one lakh five thousand five hundred sixty two rupees या फिर जो टोटल इंटरेस्ट है 5562 का मिल रहा है। तो दोस्तों अभी आरबीआई ने रेट हाइक किए हैं और रेट हाइक कर रहे हैं तो फिर जो लोन के रेट्स हैं वो भी बढ़ना शुरू हो गए हैं। लेकिन अगर उसका अगर किसी को फायदा मिल रहा है तो वो डिपॉजिटर्स को मिल रहा है, जहां पर जो रेट्स थे बहुत ही कम थे, जो अब धीरे-धीरे रिवाइज हो रहे हैं। और इनफैक्ट अंदेशा है अगले कुछ महीनों में अगर आरबीआई का रेट हाइक होता रहा तो FD के रेट भी ऊपर की तरफ जा सकते हैं। मैं इस डिबेट पर अभी फिलहाल नहीं जा रहा हूं कि ये क्या जो इंटरेस्ट रेट है, जो एफडीज का जो इंटरेस्ट रेट है वो बीट कर रहा है या इन्फ्लेशन को या नहीं, क्योंकि उसका आंसर बहुत हद तक ना है, क्योंकि कोर जो इन्फ्लेशन है वो 6-7% के ऊपर है और अभी भी जो रेट एक साल का आपको मिल रहा है जो बड़ी बैंक्स की तरफ से वो 5.3 से 5.5 के परसेंट के अंदर में आ रहा है। लेकिन FD बहुत हद तक उसके भी अगर आप एडवांटेजेस देखें तो बहुत हद तक बड़ी बैंक्स हैं तो सेफ्टी एक बहुत बड़ा एक, एक बहुत बड़ा है और, और श्योरिटी कि आपको एक साल के बाद उतना मिल जाएगा, ये बहुत बड़ा उसका एडवांटेजेस रहता है। फिर डिपॉजिट्स भी जो है एक लेवल तक आपके इंश्योर्ड रहते हैं, तो ये सब कुछ एडवांटेजेस हैं। तो हर चीज़ के एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस हैं, हम एनालिसिस करते रहेंगे बाकी भी बहुत सारे केसेस की और Fixed deposit पर स्टेट बैंक और दूसरी जो बैंक्स हैं उनके ऊपर भी। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एक नया वीडियो था, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you very much.